नमो नमहा सच्चिदानंदर उपाय वेश्वद पत्यादिहे तवे तापत्रय विनासाय श्री कुरुष्णाय वयम नुमहम एक प्रश्ण लेते हैं गुरुजी प्रणाम मुझे ध्यान में और खुली आखो से नील और सुनेरी बिंदु दिखाई देती है ऐसा क्यूँ? जो लोग ध्यान करते हैं उनको विवीद प्रकार के अनुभव होता है आप स्वेतास्वर उपनिशद थोड़ा सा पढ़ लेना ऐसा ज्यादा पढ़ने का मैं नहीं बोलता हूं मगर स्वेतास्वर उपनिशद में बताया कि ध्यान में ऐसी ऐसी चीज आपको होती है तो ज जैको अनुभवूती नहीं जाहता हूं तो यह बंद्द हो जाएगा एसा नहीं को सित्र में गूरूदी होता हिंघ तो गुरू के साथ 2-3 चीज़ जुड़ी है द्यानमूलम गुरुर मुर्ति पूजामूलम गुरुर कुरुपा ये जो पूजा जो है तो एक मंत्रमूलम गुरुर वाक्यम तो ये जो स्लोक आपने सुना होगा तो गुरु का मतलब है आप से मैं बताता हूँ ऐसा नहीं कि गुरू स्थूल फ्रम में ही रहता है गुरु तो सुक्स्म में भी रहता है गुरु तो गुरु है उसका ऐसा नहीं कि ये रूप में रहेगा वो रूप में रहेगा गुरु का आप गुरु के बारे में क्या जानेंगे सुनो तो मगर ऐसा है कि आपको मैं जो मैंने जो गुरु से सीखा है वो मैं आपसे बताता हूँ तो पहला आता है गुरु मंत्रा तो एक मंत्र को सिलेक कीजिए गहरा स्वास लेजिए जो भी मंत्र आपको सेट होता है वो बोलिए फिर जब स्वास लेने के जुरुद पड़े तो नाकसे स्वास ले फिर से बोलिए यह जब आप करेंगे तो पहला स्टेफ होगा ध्यान का पहला स्टेफ पकड़ लो फिर दूसरा ते आत्मविचार प्रश्न परमात्म को मानते हैं तो उसकी पूजा करो मानस पूजा करो यह जो तीन चीज है वो ध्यान का प्रथम है इस त्री स्टेप्स जो मैंने बताए शब्द विचार और चित्र उससे आगे ध्यान करोंगे तो ऐसा कोई वाद नहीं है इसे देखो आपकी स्थिती के ही साब से जब प्रश्न उड़ता है तो ऐसा जवाब है तो चलो आप मैं तो यही समझता हूं कि आपको जब नील बिंदु दिखता है तो ऐसे यह बहुत अच्छी बात है जो सिद्ध गुरु लोग की बुक रहती है तो ऐसे आपको ऐसे नहीं यह बुक पड़ो यह बुक पड़ो मगर उसमें बताए कि नील बिंदु जब दिखाई देते तो सादक की स्थिती बहुत उंची होती है तो मैं आपको प्रणाम करता हूं आपके भी नील बिंदु दिखाई देता है तो जिसको नील बिंदु दिखाई देता है वो सादक क स्थिति बहुत उंची है आपकी सारे एक स्थिति पर मज जाए आप तो बोलें के मेरे अंदर तो यह है यह वह मज आपकी अद्यत्मिक स्थिति उंची आप लेके आए पूरो जनम में तो बस आप साधना कीजिए आपका बहुत विकास होगा और में गड़ ब्लेस यू आपको जो भी पसंदे वो शब्द कीजिए फिर विचार कीजिए और फिर मनस पूजा कीजिए शब्द विचार और चित्र तो यह साधना करके बाद आप ध्यान म होगा में गड़ ब्लेस यू अनन्द में रहो मोज में रहो हराल में खूश रहो एंजो एवरी मोमेंट अप दे लाइफ ओम नमाहा ओम नमाहा